प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आप सभी का इस एक क्लास में हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। आप सभी से निवेदन मेरा यह है कि जो आप ये वीडियो जो देखते हो उसको एक तो पूरा देखा करो और सभी देखा करो, क्योंकि लगता यूँ है जैसे कि कोई आप लोगों के ऊपर कोई थोपा जा रहा है। जैसे मान लो जितने विद्यार्थी हैं उनकी तुलना में आधे विद्यार्थी ही है जो इनको देखते नहीं है। ये बहुत ही अफसोस की बात है। लेकिन चूँकि हमारा जो दायित्व है वो हम पूरा कर रहे हैं और आप लोग अपने दायित्व से जो है दूर भागते जा रहे हो, ये थोड़ी अच्छी बात नहीं है। तो सभी विद्यार्थियों से मेरा निवेदन है कि आप इनको देखें, वीडियो देखें और यदि कोई बात समझ में नहीं आती है तो आप पूछें भी, और जो चैनल है उसको आप सब्सक्राइब भी करें। समय समय पर यदि कोई नया वीडियो यदि डालें तो आप तक वो आसानी से पहुंच जाए। तो चलिए अब हम पद्य की ओर बढ़ रहे हैं। तृष्णाम छिंदी भज क्षमाम जहि मदम पापे रतिम मा कृता सत्यम ब्रूयानुयाहि साधु पदवीं सेवस्व विद्वत जनम मान्यान मान्ये विद्विषो अपि अनुनये प्रख्यापये प्रश्रयम कीर्तिम पाले दुखित कुरु तयाम एतद सताम चेष्टितम। ये परोपकार पद्धति में ही सज्जन जो मित्र हैं उनके कर्तव्यों के विषय में कहा गया है। और यहाँ पे कहा कि तृष्णाम छिंदी, कि हे बंदो, तृष्णा जो है उसको आप छोड़ दें। क्षमाम भजे, क्षमा जो है उसको आप अपना लें, क्षमा जो है उसको अपना लें। मदम जही, मद का मतलब गर्व होता है, घमंड होता है, यानी जो गर्व है उसको आप छोड़ दो। पापे रतिम माँ कृता, पाप में रुचि मत लो। सत्यम ब्रूहि, सत्य बोलो। साधु पदवीम अनुयाही, साधु का मतलब यहाँ सज्जन से है, सज्जनों के मार्ग का अनुसरण करो। विद्वत जन्म सेवस्व, विद्वानों की जो है सेवा करो। मान्यान माननीय है, जो आदरणीय लोग हैं, जो माननीय लोग हैं, उनका जो है आदर करो। विद्विषः अपि अनुनय है, और शत्रुओं के साथ भी जो है आप जो है अनुनय है, यानी नम्र व्यवहार जो है उसको अपनाएं, उसको करो। प्रश्रयम प्रख्यापय है, कीर्ति है उसको बढ़ाए, प्रश्रयम प्रख्यापीय है। और इस प्रकार से जो है नम्रता को जो है आप प्रसिद्ध करें और नम्रता को आप बढ़ाएँ और कीर्तिम पालिए, कीर्ति है यानी जो आपकी जो प्रसिद्धि है, जो कीर्ति है, आपका जो यश है उसका जो है आप रक्षा करें, पालिए अर्थात उसके आप जो है रक्षा करें। दुखितो दयाम कुरु एतत् सताम चेष्टितम। और दुखी जो प्राणी है उनके ऊपर दया करो। सज्जन जो है उन सज्जनों का यही आचरण होता है। यहाँ जो दीन दुखी उनके ऊपर दया करना सज्जनों का प्रथम कर्तव्य होता है। और इसके अलावा यदि वो प्राणी लालच नहीं कहा कि लालच नहीं करना है, सत्य एवं क्षमा अपनाना है, गर्व एवं पाप कर्म से दूर रहना है, विद्वानों एवं पूज्य लोगों का सम्मान करना है, शत्रु हैं उनको भी नम्र व्यवहार से जो है नियंत्रण में करना है और अपनी यशोवृद्धि के प्रति जागरूक रहना है। सज्जनों के आचरण की ये विशेषताएँ कही गई और हमें भी इस प्रकार का आचरण है वो अपनाना चाहिए। प्यारे विद्यार्थियों, ये शार्दुल विक्रीडित छंद जो है उसका ये उदाहरण है। आप इनके अंदर व्याकरणात्मक टिप्पणियाँ, इनके अलावा और भी बहुत सारी टिप्पणियाँ लिख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लो पहली लाइन जो है इसके अंदर जो है, जैसे मान लो आप पापे में टिप्पणी लिख सकते हैं, माँ अव्यय आ रहा है, दूसरी लाइन में सत्यम आ रहा है, यहाँ टिप्पणी लिख सकते हैं, सेवस्व में टिप्पणी लिख सकते हैं, और इनके अलावा जो और भी बहुत सारे इसके अंदर जो टिप्पणी के योग्य जो शब्द हैं, जैसे मान लो कृदंत है उनके ऊपर आप टिप्पणी लिख सकते हैं, तद्धित है उनके ऊपर आप टिप्पणी लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ व्याकरणात्मक टिप्पणी है वो आपको ध्यान में रखनी है। अब आगे हम बढ़ते बढ़ रहे हैं पद्य नंबर इकहत्तर की तरफ। मनसी वचसी काये पुण्य पुण्य पीयूष वरुणा त्रिभुवनम उपकार श्रोणिभिः प्रणयन्तः परगुणं परमाणून् पर्वतीकृते नित्यं निज हृदि विकसन्तः सन्ति सन्तः कियन्तः। मनसी वचसी काये पुण्यं पीयूष पूर्णाः त्रिभुवनम उपकार श्रेणीभिः प्रिय प्रणयन्तः परगुण परमाणुन पर्वतीकृते निज हृदय नित्यं विकसन्तः सन्तः कियन्तः सन्ति। मनसी वचसी काये पुण्यम, मन वचन और जो शरीर है उससे पुण्य पुण्य पीयूष पूर्णा, पुण्य रूपी अमृत जो है उससे भरे हुए, त्रिभुवन उपकार श्रेणी भी ही, त्रिभुवन जो है उनको उपकारों से जो है प्रणयंत है यानी प्रसन्न करने वाले, परगुण परगुण परमाणु पर्वतीकृते, दूसरों के परमाणु तुल्य गुण है उनको भी पर्वत के सम्मान जो है बड़ा कह करके, बड़ा बता करके, निज हृदय नित्यम विकसंत संत कियंत संति, अपने हृदय में प्रसन्नता का अनुभव करने वाले सत्पुरुष जो है उनकी संख्या कितनी है, यानी बहुत ही कम संख्या है।
मालिनी छंद का ये उदाहरण है। इसके अंदर अन्य जो व्याकरणात्मक टिप्पणियाँ हैं उनकी यदि मैं आपसे चर्चा करूँ तो मनसी है, वचसी है, काय है, ये तीनों जो शब्द हैं ये टिप्पणी मांगते हैं। इनके अलावा और भी हम बहुत सारी जो इसके अंदर जो कृदंत है, तद्धित है, उनको हम टिप्पणी के रूप में लिख सकते हैं। चूँकि समय की मर्यादा है इसलिए बहुत ज़्यादा यहाँ एक्सप्लेन कर पाना संभव नहीं है। और आगे हम अब बात करते हैं धैर्य प्रशंसा के, जो है अब हम धैर्य प्रशंसा के विषय में अध्ययन करेंगे। रत्नैर्महाब्दैः स्तुतुषुर्न देवाः न भेजिरे भीम विषेण भीतिं सुधां विना न प्रयुज विरामं न निश्चितार्थम इदं विरमन्ति धीराः। देवाः देवाः महाब्दैः है, यानी देवताओं के द्वारा जो अमृत मंथन है उसका उदाहरण दिया गया है और कहा देवाः महाब्दैः रत्नैः न तुतुषुः, देवता समुद्र के रत्नों को पाकर के ही जो है संतुष्ट नहीं हो गए थे। भीम विषेण भीतिम न भेजिरे, और न भयंकर जो विष है उससे भयग्रस्त हो गए थे। सुधाम बिना विरामम न प्रययुः, अमृत को प्राप्त किए बिना वे समुद्र मंथन से जो है विरत नहीं हुए। धीराह निश्चितार्थम निश्चितार्थ न विरमंती, <clears throat> यानी धीर पुरुष कभी अपने निश्चित लक्ष्य को पाए बिना बीच में ही जो है प्रयास नहीं छोड़ देते हैं। समुद्र मंथन के यहाँ एक पौराणिक आख्यान है और उसके माध्यम से कहा कि निश्चय ही धीर जो पुरुष है उनके स्वभाव इस प्रकार से होता है कि अमृत पाने के उद्देश्य से समुद्र मंथन करने वाले देवता जो हैं बहुमूल्य रत्न पाकर ही संतुष्ट नहीं हो गए और नए ही भयंकर जो हलाहल नाम का जो विष था उसको देख करके भयग्रस्त हुए, इन्हें डरे नहीं थे। लोभ या भय उन्हें अपने लक्ष्य से नहीं डिगा सका। परिणाम स्वरूप धीर पुरुष जो लक्ष्य निश्चित कर लेते हैं उसे प्राप्त किए बिना वो कभी भी रुकते नहीं हैं, विराम नहीं लेते हैं और वे अपना लक्ष्य जो है उसको पाकर ही मानते हैं या रहते हैं। उपजाति छंद का ये उदाहरण है। यह इनके अंदर अव्ययों की भरमार है। नए नए तीन बार दिख रहा है मेरे को, दूसरी लाइन में भी है, तीसरी में भी है और जो है चौथी लाइन में भी आ रहा है। इसके अलावा और भी बहुत सारे शब्द रूप इसके अंदर हम जो है टिप्पणी के रूप में हम लिख सकते हैं। यहाँ जो हमारा प्रसंग चल रहा था धैर्य प्रशंसा का, उसी में अब ये अगला पद्य आ रहा है और उस अगले पद्य का जो है हम अध्ययन करने जा रहे हैं। और यहाँ पे कहा प्रारभ्यते न खलु विघ्न भयन नीचै है, प्रारभ्य विघ्न विहिता विरमन्ति मद्याः विघ्नैः पुनः पुनरपि प्रतिहन्यमानाः प्रारब्धम उत्तमम जना न परित्यजन्ति। नीचे ही विघ्न भयेन न प्रारभ्यते, यानी जो तुच्छ लोग हैं वो तो विघ्नों के भय से कार्य जो है उसको प्रारंभ ही नहीं करते, शुरू ही नहीं करते। मध्य प्रारंभ प्रारभ्य विघ्न विहिता विरमंती, मध्यम श्रेणी के लोग प्रारंभ करके विघ्नों से जो है प्रताड़ित होकर के बीच में ही उस कार्य को रोक देते हैं या प्रताड़ित होकर बीच में ही रुक जाते हैं। उत्तम विघ्न ही पुनः पुनः अपि प्रतिहन्यमानः प्रारब्धम न परित्यजन्ति, परंतु किंतु उत्तम कोटि के लोग विघ्नों से बार बार चोट खाए हुए भी होने पर भी जो है आरंभ किया हुआ जो कार्य होता उसको बीच में नहीं छोड़ते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ संसार में सभी लोग जो है दृढ़ निश्चय जो है हो पाना मुश्किल है और स्वभाव भेद जो है उनसे ही मनुष्यों की तीन श्रेणियाँ जो है उनका यहाँ डिवाइडेशन किया गया, विभाजन किया विभाजन किया गया। और यहाँ कवि जो है निम्न श्रेणी के लोग हैं उनके विषय में कहा कि विघ्नों के भय से कार्य प्रारंभ ही नहीं करते। मध्यम श्रेणी के लोग जो है क्षणिक उत्साह से कार्य प्रारंभ तो कर देते हैं, किंतु उनमें बाधाओं का सामना करने की हिम्मत नहीं होती, इस प्रकार से वे कार्य को बीच में ही छोड़ देते हैं। परंतु किंतु उत्तम लोग जो हैं विघ्नों से बार बार आहत होते हुए भी कार्य को नहीं छोड़ते और उसे हर हालात में पूरा करके ही वो रहते हैं। चौदह वर्ण है, बसंत तिलका छंद का उदाहरण है। उगता बसंत तिलका या गेया बसंत तिलका तब्जा जगोंग गए है। इनके अलावा अन्य जो व्याकरणात्मक टिप्पणियाँ हैं वो भी आप इसमें लिखें, जैसे अव्यय है, नया आ रहा है, खलु आ रहा है, नीचे ही आ रहा है, एक लाइन में तीन तीन अव्यय आ रहे हैं। इनके अलावा जैसे मान लो पुनः आ रहा है, फिर पुनः के बाद में फिर पुनः आ रहा है, अपि आ रहा है, ये सारे अव्यय हैं, अव्यय अव्यय कहते हैं इनको। तो अव्यय आ जाएंगे, शब्द रूप आ जाएंगे, धातु रूप आ जाएंगे और उसके पश्चात आप व्याकरणात्मक टिप्पणी जो है उनको लिखते हुए और फिर आप जो है आगे बढ़ सकते हैं। यहाँ ये जो अपना चौथवा जो पद्य आ रहा है, इसका हम जो है अगला अपना जो वीडियो आएगा उसके अंदर हम इसका अध्ययन करेंगे, तो आप लोग यूँ न समझे कि इसको छोड़ दिया है। जब तक अगला वीडियो आए तब तक सभी विद्यार्थियों से मेरा निवेदन है कि आप जो है कृपया आपसे निवेदन है कि आप प्लीज़ मेहरबानी करके इस वीडियो को देखें और अपना जो चैनल है उसको भी सब्सक्राइब करते रहें। समय समय पर आपके पास वीडियो की जानकारी वो मिलती रहेगी। और तब तक के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।